Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं न्यूट्रिशियस और हेल्दी badam sabudana के शरबत की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि रिफ़्रेशिंग और ताज़गी से भरपूर है और बहुत ही न्यूट्रिशियस और फिलिंग है और iftar के लिए आइडियल है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये टेस्टी हेल्दी badam sabudana sharbat। तो इसके लिए मैंने वन फोर्थ कप badam पहले से ही भिगा के रखे हैं। अब मैंने इसको ग्राइंडर के जार में ऐड कर दिया है। इसमें ऐड करेंगे तीन इलायची। badam हेल्थ के लिए कितने अच्छे हैं ये सबको पता है और इलायची जो है, जो रोज़े में प्यास लगती है उससे राहत मिलती है इलायची से, तो ये ज़रूर ऐड करें। अब इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे और एक बारीक सा इस तरह से पेस्ट बना के तैयार करेंगे। ये देखिए थोड़ा सा दूध मैं और डाल रही हूँ और इस तरह से बिल्कुल बारीक पेस्ट हमने तैयार कर लेना है। अब हम दूध गर्म करेंगे। तो 700 ml मैं यहाँ पे दूध गर्म कर रही हूँ। ये फुल फैट milk है। इसको अच्छे से दो तीन बॉयल आने तक गर्म कर लेंगे दूध को। अब देखिए दूध जब तक गर्म होता है हम बाकी की तैयारी करेंगे। तो हाफ कप sabudana लिया है मैंने, इसे धो के भिगा के रखा था इसको भी। अब हाई फ्लेम पे हमने साबूदाने को अच्छे से पका लेना है जब तक ये इस तरह से ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाता। अब sabudana तैयार है तो sabudana निकाल के हम इसको छान लेंगे ताकि इसका एक्सेस वाटर जो है वो निकल जाए। sabudana हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और शरबत में डालने से शरबत बहुत ही फिलिंग होता है। तो तैयार है sabudana. चलिए अब शरबत बना लेते हैं। दूध भी गर्म है तो अब उसमें जो हमने badam का मिक्स बना के तैयार करके रखा था वो ऐड करेंगे और शक्कर। शक्कर वन फोर्थ कप ही मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे ये शरबत हेल्दी वे में चाहिए। अगर आप ज़्यादा शक्कर खाते हैं तो ज़्यादा शक्कर ऐड कर सकते हैं। और badam का मिक्स ऐड करके हम इसको अच्छे से पका लेंगे। मैंने badam की स्किन नहीं निकाली है क्योंकि बहुत हेल्दी होती है स्किन, आप चाहें तो निकाल लीजिए। अब स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और जो sabudana बना के हमने रखा है छान के वो ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और बिल्कुल इसको हम ठंडा कर लेंगे sabudana sharbat को इस तरह से। अब ये देखिए sabudana sharbat बहुत ठंडा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सब्ज़े के बीन्स। और सब्ज़े के बीन्स मैंने वन फोर्थ कप भिगाए थे जो कि भीग के एक कप हो जाते हैं, तो ये हम इसमें ऐड करेंगे। जो सब्ज़े के बीज है वो गर्मियों में ज़रूर खाने चाहिए, इससे जो पेट में गर्मी होती है गर्मियों की वजह से वो बिल्कुल उसमें मदद मिलती है, तो ज़रूर ऐड कीजिए सब्ज़े के सीड्स। अब लास्ट में इसमें Dry rose petals ऐड करेंगे और कटे हुए badam. Dry rose petals आपको ऑनलाइन और हर किसी जनरल स्टोर में मिल जाएंगे। तो चलिए सर्व कर देंगे ठंडा ठंडा रिफ्रेशिंग badam का शरबत। तो बहुत ही मज़ेदार न्यूट्रिशियस badam का शरबत बनकर तैयार है badam sabudana का। तो अब हम इसको सर्व कर देंगे
और सर्व करके इसको हम garnish कर देंगे थोड़े से badam और Dry rose petal से। और बहुत ही न्यूट्रिशियस रिफ़्रेशिंग iftar का शरबत बनकर तैयार है, जो कि बहुत ही हेल्दी है। अगर ये हेल्दी सी टेस्टी सी रिफ़्रेशिंग शरबत की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको शरबत की रेसिपी अच्छी लगती है, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching.